Hey welcomes my friends and my dear student. आज आपके सामने मैं Direct Indirect Narration को लेकर आया हूँ, जो english का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आपका english में दो अंक का तो मिल ही जाएगा, यानी आपको दो अंक समझ करके इसे न-, छोड़ नहीं देना है, क्योंकि दो अंक आज आप दो अंक इससे पाएंगे। अगर आप english से आगे पढ़ना चाहते हैं तो आपको यही Direct Indirect आपको अच्छा मार्ग दिलाएगी, अगर आप अभी से सीखे रहेंगे तो। और सीखने का आपको अगर दिक्कत हो रही है सीखने का, यहाँ पर मैं जो तरीका बताऊंगा कैसे सीखना है, कैसे इसको आप हल कर पाएंगे, इसमें सारे रूल्स और एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज आपको सारी चीज़ें यहाँ समझना है। मैं यहाँ पर सारी चीज़ें समझाऊंगा। ये मान के चलिए इसमें आपको कुछ भी नहीं पता है तो आज आपको पता हो करके यहाँ पर रहेगा, ये मान कर चलिए, ठीक है। बस आपको पूरा वीडियो देखना है। अगर आपको देख देखिए इसमें आज कुछ चीज़ें बताएंगे, क्योंकि ये टॉपिक जो है थोड़ा बड़ा हो जाता है, ये टॉपिक जो होता है ना वो थोड़ा बड़ा टॉपिक हो जाता है, क्योंकि इसमें कुछ आज चीज़ें, कुछ हम basic यहाँ पर रूल बताएंगे, उसके बाद स्टार्टअप करेंगे। स्टार्टअप करने के बाद इसमें जो हमारा असर्टिव सेंटेंस होंगे, हो सकता है उसको कुछ एग्जांपल्स करवाएं। तो उसके बाद अभी इंट्रोगेटिव, एस नो टाइप, उसके बाद इंपरेटिव, एक्सक्लेमेटरी, सभी टाइप के इसमें सेंटेंसेस होते हैं। तो वीडियो का दो तीन पार्ट में आ सकता है। एक पार्ट में जो भी हम यहाँ पर बताएंगे वो समझ लीजिएगा, पूरा पीडीएफ तैयार है यहाँ पर आपके सामने, देख लीजिएगा। जो कुछ भी नहीं जानते हैं आज वो भी सीख के यहाँ पर रहेंगे, और for all students in board exam के लिए है। चलिए यहाँ पर हम दिखाते हैं आपको। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं कि आ-, इसके बारे में हम पहले इसको समझते हैं कि Direct Indirect आखिर होता क्या है। देखिए जो direct speech जो होता है, direct speech वाक्य में किसी व्यक्ति द्वारा कही गई बात को ज्यों का त्यों बोला जा रहा है ना, ज्यों का त्यों लिख दें, ठीक है, और उसको हम इन्वर्टेड कामाज में ज्यों का त्यों क्योट कर लिखा गया हो। जबकि indirect speech में वाक्य का ज्यों त्यों न लिख करके वक्ता का बात जो होता है वो वक्ता द्वारा अपने शब्दों में लिखा गया हो। Direct speech जो होता है, जो आप बोल रहे हैं direct speech में, उसको आप ज्यों का त्यों ही रख देंगे, जैसे का तैसे ही लिख देंगे, और उसको हम इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे, ये चीज हो जाएगा। और जो हम indirect speech जो होगी, हमें उसको वक्ता जो बताएगा उसको घुमा फिरा करके बोलेगा उस वाक्य को, वो हमारा होगा indirect speech. तो direct speech और indirect speech में समझ सकते हैं। जैसे मैंने बोला कि राम ने कहा, बोला कि राम ने कहा कि वह स्कूल जा रहा है, राम ने कहा कि वह स्कूल जा रहा है। अब इसी बात को थोड़ा घुमा करके अगर बोला जाए कि राम द्वारा बताया गया कि, कि वह स्कूल जा रहा था, कुछ ऐसे उसमें घुमा फिरा के बात बोली जाए। अभी आपके सामने एग्जाम्पल आएंगे, आपके सामने रूल्स आएंगे, सभी बातें कंफर्म हो जाएंगी। देखिए, जो बच्चों को अगर दिक्कत हो रही हो छोड़ के जा सकता है, ऐसा नहीं है, आप लोग का सपोर्ट रहेगा तभी तो कुछ हम करेंगे आपके लिए। देखिए, मैंने पीडीएफ यहाँ पर तैयार किया है, इतनी मेहनत से पीडीएफ हमने तैयार किया है, तो आपको थोड़ा सा रिस्पॉन्स देना चाहिए। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, पूरा कंप्लीट Indirect speech, इसमें Direct Indirect speech आपको मिल जाएगा एकदम पूरी तरीके से छांटा हुआ एकदम सारा चीजें हैं एकदम से। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले है आपका direct speech. Direct speech में क्या बोला जा रहा है कि किसी वक्ता के शब्दों को ज्यों के त्यों को बिना किसी प्रकार का परिवर्तन किए, बिना किसी के परिवर्तन किए उसे direct speech कहते हैं, Direct narration बोलते हैं उसी को। Direct speech के शब्दों में इन्वर्टेड कामा के अंदर हम लिखते हैं। बात समझ में आ गई ना। यहाँ पर देखिए ये वाक्य लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है दिलीप सेड। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दिलीप सेड। अब इसको देखिए कामा इन्वर्टेड कामा के अंदर ये रखा हुआ है। यहाँ पर देखिए ये कामा हो गया, उसके बाद ये इन्वर्टेड कामा, ये जो ऊपर से लगा हुआ है ये इन्वर्टेड कामा हो गया, उसके पहले कामा, तो इन्वर्टेड कामा बोला गया I can speak English fluently, मतलब कि दिलीप ने कहा मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोल सकता हूँ, मतलब मैं बहुत तेजी से english बोल सकता हूँ, ये बोला गया ना। अब इसको डायरेक्ट में बोला गया, इनडायरेक्ट में अगर इसी को बदलते तो अभी कुछ इस तरीके से होता। देखिए अब इसमें हमें पहले समझना है कि डायरेक्ट में आपके जो कुछ भाग डायरेक्ट में भी होते हैं, डायरेक्ट सेंटेंस जो होता है आपका, जो स्पीच डायरेक्ट होती है उसके भी कुछ पार्ट होते हैं। उसके पार्ट जो होते हैं पहले इसको समझ लेते हैं, इसके दो भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं इसके? दो भाग होते हैं। direct speech कितने भाग होते हैं? उसमें दो भाग होते हैं, आपके दो भाग हो गए। और दो भाग को हम क्या बुलाते हैं? एक बोला जाता है रिपोर्टिंग स्पीच और दूसरा बोला जाता है रिपोर्टिंग reported speech. यानी रिपोर्टिंग स्पीच का मतलब हुआ रिपोर्टिंग वर्ब, इसको हम दूसरा नाम बोल सकते हैं क्या, रिपोर्टिंग, एक हो गया वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब, और दूसरा आपका जो हो जाता है वो reported speech हो जाता है, reported speech हो जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। रिपोर्टिंग स्पीच यानी रिपोर्टिंग वर्ब कहाँ होता है? ये कॉमाज के बाहर वाले वाक्य को रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं, जो कॉमा के बाहर रहता है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं दिलीप सेड, ये क्या है? रिपोर्टिंग वर्ब है। रिपोर्टिंग वर्ब यानी रिपोर्टिंग स्पीच है, रिपोर्टिंग स्पीच यानी रिपोर्टिंग वर्ब ये ही है दिलीप सेड। और जो इन्वर्टेड कामा के अंदर रखा हुआ है, जिसमें नीचे दिए गए वाक्य में जो he said, यहाँ पर अगर देखेंगे he said to me, यहाँ पर नीचे एक वाक्य दिया गया है he said to me I am fine, he said to me I am fine. तो देखिए कामा के बाहर जो रखा जा रहा है उसको हम रिपोर्टिंग वर्ब बोल रहे हैं, रिपोर्टिंग स्पीच। लेकिन जो कामा के इन्वर्टेड कामा के अंदर रख रहे हैं यही हमारा reported speech होगा। अब इसको हम देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पर और आगे हम दिखाते हैं, थोड़ा सा इसको हम स्क्रॉल कर लेते हैं। ये देखिए इसमें क्या कह रहे हैं कि रिपोर्टिंग स्पीच के में ऊपर दिए गए वाक्य में पार्ट नीचे दिए गए हैं। जैसे देखिए यहाँ पर आपका ये रिपोर्टर हो गया, ये रिपोर्ट कर रहा है, और रिपोर्टिंग वर्ब इसमें ये हो गया, और ऑब्जेक्ट के रूप में रिपोर्टिंग वर्ब ये हो गया। टोटल इतना जो फॉर्म है ये इतना, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा रिपोर्टिंग स्पीच हो गया। रिपोर्टिंग स्पीच में अभी पार्ट हो गए ना आपके, कितने पार्ट हुए, जो बोल रहा है, जिस जो बोल रहा है वो आपका रिपोर्टर हो गया, और जिससे बोल रहा है वो रिपोर्टिंग वर्ब हो गया ऑब्जेक्ट के साथ। ऑब्जेक्ट रिपोर्टिंग वर्ब का क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, मतलब उसको बोला जा रहा है। और क्या चीज बोला जा रहा है, कहा जा रहा है, कैसे, रिपोर्टिंग वर्ब यहाँ पर सेट। तो बात समझ गए, आपका यहाँ पर रिपोर्टिंग स्पीच के इतने पार्ट हो गए। तो आगे देखते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर अब आ जाते हैं reported speech पर। किस पर, reported speech. Reported speech क्या बोलते हैं, मैंने बोला जो कामा के अंदर रखा हुआ, कामा के बाहर वाला क्या होगा, रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग स्पीच हो गया, रिपोर्टिंग स्पीच हो गया। और जो कामा के अंदर है, इन्वर्टेड कामा, मतलब इन्वर्टेड कामा के अंदर यहाँ पर देखिए ये हो गया आपका रिपोर्टिंग स्पीच और ये हो गया आपका reported speech. Reported speech लिखा हुआ I was I was busy yesterday, I was busy yesterday. तो इसमें आपको देखिए reported speech के रूप में हुआ है। तो इसको आप समझ गए, इसमें ज्यों का त्यों आपका जैसे ही लिखा गया है वो लिखा गया है। अब Indirect speech बात आ जाती है। आपके जो रिपोर्टिंग स्पीच थी उसके कुछ पार्ट थे, लेकिन यहाँ पर आपके जो reported speech है इसको कोई पार्ट की जरूरत नहीं है, ये आपका टेंसेज या तमाम नियम से बदलता है। ओके, बात को समझिएगा, अच्छी तरीके से समझिएगा, अगर ना समझ में आए तो मैं आपको एक बार रिवीजन कर देता हूँ। सबसे पहले Direct Indirect समझते हैं। तो आपको डायरेक्ट में आपका हो जाता है, इसमें एक वाक्य, वाक्य के आपके एक जो एक कामा होता है, कामा के इधर के भाग को हम रिपोर्टिंग वर्ब मतलब रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग स्पीच बोलते हैं, और जो इधर का पार्ट होता है उसको हम reported speech बोलते हैं। रिपोर्टिंग स्पीच के आपके तीन पार्ट हो गए, एक आपका रिपोर्टर हो गया, दूसरा आपका रिपोर्टर जो ऑब्जेक्ट का आपका रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है, और आपका एक रिपोर्टिंग वर्ब, मतलब उसमें आपका सब्जेक्ट होता है, उसमें आपका वर्ब होता है, उसमें आपका ऑब्जेक्ट होता है। कितने, किसमें, आपका ओनली रिपोर्टिंग स्पीच में एसबीओ उसी में हो जाता है, एसबीओ उसमें भी होता है। ठीक है, समझ गए बात को। अब Indirect speech पर हम बढ़ते हैं। Indirect speech में क्या बोला जा रहा है, जब बात की जो वक्ता होता है, जो बात को कुछ घुमा फिरा कर, ज्यों का त्यों ना लिखे, कुछ घुमा फिरा के लिखे, वह अपने शब्दों में कुछ इस तरीके से बात को, भाव को व्यक्त करे, तो वही हमारा क्या होता है, Indirect speech होता है। क्या होता है वो हमारा Indirect speech होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जो अभी इसके पहले था कि दिलीप वाला, उसमें देखते हैं Dilip said that he could speak English fluently. तो इसमें देखिए अब कहीं पर कॉमा वगैरह यूज नहीं होगा, पूरा का पूरा एक आपको वही बात है कि दिलीप ने कहा कि वह धारा प्रवाह अंग्रेजी बोल सकता है, ऐसे बोला गया ना। तो देखिए बस यही था हमारा Indirect speech. Indirect speech में जो कहते हो जो लगता है उसको नहीं रखते हैं, इसको अपने भाषा में कुछ चेंज करके भाव को तब हम लिखते हैं।
Direct और Indirect speech में बदलने के लिए कुछ रूल होते हैं, बदलने के नियम जो कि आपके सामने यहाँ पर होंगे, ठीक है। इससे पहले आपको हम यहाँ पर बताएं तो आपको थोड़ा सा इसमें एक चीज़ें समझ लेना चाहिए। जो प्रोनाउन होता है इसको आपको अच्छी तरीके से अभी से learn करना, अभी आपको मिल जाएगा तो आपको याद करना। रिपोर्टिंग स्पीच में चेंजेज, आपका रिपोर्टिंग जो स्पीच होता है यानी चेंजेज कहाँ होगा, आपका दो पार्ट होता है, एक आपका यहाँ पर होगा रिपोर्टिंग स्पीच, एक आपका होगा reported speech. तो जो हमारा रिपोर्टिंग स्पीच होगा इसी में चेंजेज अधिक से अधिक चेंजेज पहले करना है, इसके आधार पर इसमें चेंजेज करना पड़ेगा। रिपोर्टिंग स्पीच के आधार पर ही reported speech में आधार वो सॉरी चेंज करना है। चलिए देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब में सेड टू आए, क्या आए, सेड टू, यहाँ पर बोला जाए सेड टू आए, उसके बाद उसे टोल्ड में या सेज टू को टेल्स में, से टू को टेल में, ठीक है, बात समझ में कि अगर आपका रिपोर्टिंग जो स्पीच होता है उसमें कहीं पर सेड टू आ रहा है, अगर सेड टू आ रहा है ना तो उसको आप टोल्ड में बदल दो। किसमें बदल दो, टोल्ड में बदल दो, इसको आप टोल्ड में बदल दो। और सेज टू आए तो उसको टेल्स में बदल दो, और से टू आए तो टेल में बदल दो। अगर इसमें सेज में यस लगा हुआ है तो टेल में भी यस लगा दो। बात समझ में आई? यानी अगर आपके पास सेड टू आए, सेड टू आए तो आप सीधा सीधा टोल्ड में बदल दो। अगर यही चीज़ आपका से टू आए तो उसको आप टेल में बदल दो, किसमें, टेल में। अगर इसमें यस आ रहा है तो इसमें भी यस बढ़ा दो, ठीक है, बात समझ में आई ना। और एक बात, अगर आपका यहाँ पर सेड के बाद, सेज के बाद, से के बाद टू ना आए, अगर टू नहीं आ रहा है तो इसे Indirect speech में जो करते हुए लिखते हैं, मतलब चेंजेस नहीं करते हैं। बात समझ में आई ना। सेड, सेड के बाद और सेज के बाद या से के बाद अगर नहीं आ रहा है टू तो चेंजेज नहीं करेंगे। बात समझ में आ गई ना, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो ये धीरे धीरे बातें समझ में आ जाती। ये देखो यहाँ पर आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर सेज टू आ रहा है टेल में, अगर यहाँ पर से टू आता, केवल से, ठीक है, क्या आता, से अकेले आता। यहाँ पर आपका अगर से ही आता, मान लीजिए यहाँ पर आपका से ही आता, सॉरी थोड़ा सा रिस्पॉन्स गड़बड़ हो गया, थोड़ा सा पेज में दिक्कत हो गई, जो है कंप्यूटर का जो है ये टाइप थोड़ा सा वर्किंग में दिक्कत हो गया था, फिर से मैं बता दूँ। यहाँ पर देखिए अगर आपका से ही आ रहा है, इसमें कोई चेंजेस करना और ना नहीं है, इसमें कुछ भी नहीं चेंजेस करना है। इसमें भी अगर टू नहीं आ रहा है, से टू में टू नहीं आ रहा है तो केवल आप सेज कर दीजिए। सेड में टू नहीं आ रहा है तो इसको आप सेड कर दीजिए, मतलब आपको इसमें अगर इन सब में टू ना आए तो चेंज नहीं करें। बाकी से टू आए तो टेल में, सेज टू आए तो टेल्स में, सेड टू आए तो टोल्ड में, इतने में बदल दीजिए। बात को समझना एकदम करीब से, ना दिखाई दे पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, टेलीग्राम चैनल लिंक नीचे ज्वाइन कर लेना तो आपको मिल जाएगा। ओके।
चलिए देखिए, Direct and Indirect speech में बदलते समय कॉमाज को हटाकर दैट लिखते हैं। मतलब आपका जो कॉमा होता है ना, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, ये कामा दिख रहा होगा ना, ये कामा को अगर हटाएंगे ना तो यहाँ पर दैट लिखेंगे। क्या लिखेंगे? दैट लिखेंगे। जैसे कि he said I am not sure, that यहाँ पर लग गया ना, कामा को हटाकर देखिए he said that he was not sure. अब देखिए कामा को हटाया गया, दैट का यूजेज किया गया। मतलब आप समझ सकते हैं जो ये कामा होता है इसको हटाने के बाद हम इसको यहाँ पर दैट लिखेंगे अभी के लिए, बाद में और चीज़ें लिखा जाएगा, बहुत सारे रूल हैं उसको अलग चीज़ें हैं। तो दैट आप अभी के लिए याद कर लीजिए। पहला भाग आप इसको देखिए, इसके बाद दूसरा भाग देखना। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना, हो सके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना। यहाँ पर आपको पीडीएफ सभी का मिलेगा, साइंस का इसी तरीके से पीडीएफ हम दे रहे हैं, विज्ञान का आपका सारे पीडीएफ मिल रहा है, कार्बनिक रसायन मतलब आपको देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पर देखिए अब चेंज करने के लिए कुछ प्रोनाउन की जरूरत पड़ेगी। प्रोनाउन समझ सकते हैं ना, जब किसी का नाम नहीं आ रहा है तो उसके स्थान पर कुछ यूज होगा तो प्रोनाउन होगा ना, और वही प्रोनाउन को चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज करने के लिए कुछ रूल हैं। सर्वनाम के परिवर्तन का पहला आज हम यही पढ़ाएंगे। तो है आपका परिवर्तन किस में होगा? आपका परिवर्तन आपका रिपोर्टिंग में, वही जो परिवर्तन बोला गया कि आपको से, सैड, सेज, यही आपके यहाँ पर इसमें परिवर्तन होंगे। बाकी इसमें आपका रिपोर्टिंग में कोई चेंज नहीं करना। रिपोर्टेड में चेंज होगा, किसमें चेंज होगा? रिपोर्टेड। और रिपोर्टेड में कई तरीका चेंज होगा। सबसे पहला हमारा सर्वनाम के तरीके से होगा। किसके तरीके से? सर्वनाम। तो सर्वनाम के तरीके से होगा। अब सर्वनाम में आ, के तरीके से परिवर्तन होगा तो सर्वनाम भी कई टाइप के होंगे। जैसे देखिए यहाँ पर सर्वनाम का फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, तीन टाइप के हमारे सर्वनाम हो गए। यहाँ पर ये एस लिखे है, इसका मतलब सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये आपका पजेसिव है। ठीक है, तो इस तरीके से समझ लीजिएगा। तो जो हमारा सब्जेक्टिव रूप है, जो हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट है, ध्यान दीजिएगा, इसको हम कुछ दूसरे कलर से लिखते हैं। जो हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट में हमारा ये आई है करता होगा, ये आई करता हो गया, यहाँ पर आपका यू करता हो गया, ये आपका यहाँ पर यू, ये आपका ही करता हो गया, इस तरीके से यहाँ पर सी करता हो गया, यहाँ पर आपका दे करता हो गया। तो ये करता है। फर्स्ट पर्सन में ओनली एक करता आता है, मतलब एक आता है, कौन सा? आई, मतलब फर्स्ट, मतलब पहले मैं, फर्स्ट ना। दूसरा कोई आया यू, तुम, सेकंड पर्सन। जैसे देखिए पर्सन समझने में कोई दिक्कत नहीं है, मैं अकेला हूं तो अकेला पर्सन होगा फर्स्ट पर्सन। कोई मेरे पास कोई एक अकेला आएगा उसको मैं बोलूंगा तुम, आप, आप, तो सेकंड पर्सन हो गया, उसको मैं क्या बोलूंगा? तुम, आप, सेकंड पर्सन हो गया, मतलब यू, यू सेकंड पर्सन हो गया। उसके बाद हम दोनों हैं, इसके बाद कोई तीसरा आ रहा है, उसको बोलेंगे वो, वो आ गया, वाह वाह, मतलब ही सी दे, वो आ गए। जब फर्स्ट हूं मैं, आई, यू, आप आ गए, उसके बाद दोनों लोग बात कर रहे हैं तो अगला आ गया, वो आ गया, वे आ गए, ये हो गए थर्ड पर्सन, मतलब ही सी दे या नाम इट, ये सभी, इसके बाद जितने भी बचते हैं सभी। अब इनका ऑब्जेक्टिव रूप क्या होता है? ऑब्जेक्टिव रूप देखिएगा, आई का ऑब्जेक्टिव रूप मी होता है, यू का ऑब्जेक्टिव रूप यू होता है, ही का ऑब्जेक्टिव रूप हिम होता है, सी का ऑब्जेक्टिव रूप हर होता है और दे का दे होता है। इसी तरीके से आई का हमारा जो पॉजिटिव रूप होगा वो माई होगा और यू का पॉजिटिव रूप योर होगा। मतलब अब इसमें हमें कैसे समझना, जब इसमें हमारा reported speech में कोई कर्ता यूज हो रहा है तो हम उसको, अगर वो फर्स्ट पर्सन है, कौन सा पर्सन यहाँ पर बोल रहा है, फर्स्ट पर्सन हो, अगर फर्स्ट पर्सन है तब उसको हम reported speech के किसके अनुसार बदलेंगे, रिपोर्टिंग स्पीच के किसके अनुसार बदलेंगे, रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे। किसके अनुसार बदलेंगे, सब्जेक्ट, मतलब हम उसको सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे। किसके अनुसार से, सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे, रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे। ओके, बात समझ में आई। जिसे देखिए यहाँ पर सी सेड है, क्या है, सी सेड, सी सेड है तो हम यहाँ कामा हटाने के बाद दैट लगाएंगे, आपको पता है। सेड अकेला है तो परिवर्तन करेंगे नहीं, सेड अकेला है छोड़ दीजिए, दैट लगा दीजिए। अब यहाँ पर आई आ गया, क्या आ गया, आई। आई है तो फर्स्ट पर्सन है, और फर्स्ट पर्सन है तो रिपोर्टिंग वर्ब के किसके अनुसार बदलेंगे, सब्जेक्ट के अनुसार। फर्स्ट पर्सन में सब्जेक्ट के मतलब रिपोर्टिंग स्पीच में कौन सा सब्जेक्ट है, सी है, और सी का सब्जेक्टिव रूप क्या होता है, सी का सब्जेक्टिव रूप, सी का सब्जेक्टिव रूप सी ही होता है, तो यहाँ पर हम सी लिख देंगे, सी लिख दिए। उसके बाद हमारा एम का वाज में बदल गया। वाज में क्यों बदल गया ये तो आपको टेंस बताएगा अभी कि आखिर वाज में क्यों बदल गया, ये भी आपको बदल जाएगा, अभी टेंस में पता चलेगा। तो एम का वाज, बाकी सारी चीजें जो बदल रही हैं उसको तो अलग रूल पहले पहले हमें सब्जेक्ट को बदलना सीख रहे हैं। किसको बदलना, सब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट को, पॉजिटिव को, इन सबको हम चेंज करना सीख रहे हैं प्रोनाउन के अनुसार से। किसके अनुसार से, प्रोनाउन। दूसरे में देखते हैं यहाँ पर टीना है, क्या है, टीना। अब इसमें देखिए सेज टू आ गया, सेज टू को किसमें बदलेंगे पता है आपको, टेल्स में बदलेंगे, टेल्स में बदल दिया गया। मी को मी ही रहने दीजिए। अब कामों को हटाया, दैट लगाया, दैट लगाया। अब यहाँ पर देखिए यू को, यू को हमें चेंज करना है। यू कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन है, और सेकंड पर्सन किसके अनुसार बदला जाता है, यहाँ पर देखिए सेकंड पर्सन अगर आया है तो उसको रिपोर्टिंग वर्ब के किसके अनुसार, ऑब्जेक्ट के अनुसार, कर्म के अनुसार। तो हमें इसके किस किस अनुसार बदलना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलना पड़ेगा। तो ऑब्जेक्ट इसमें कौन सा है हमारा, ऑब्जेक्ट इसमें है मी। मी देखिए ऑब्जेक्ट में होता है, देख लीजिए यहाँ पर मी ऑब्जेक्ट में है। किसका ऑब्जेक्ट है, आई का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर मी है, पहले हम देख रहे हैं यहाँ पर हमारा आई आया हुआ। आई कौन सा पर्सन है, आई हमारा फर्स्ट पर्सन है, आई हमारा फर्स्ट पर्सन है। और जब फर्स्ट पर्सन आता है, जो हमारा I first, you sorry you हमारा कौन सा है, सेकंड पर्सन है। यू कौन सा है, सेकंड पर्सन है। यहाँ पर यू को बदलना है ना, यू को बदलना है तो यू क्या है, सेकंड पर्सन। और सेकंड पर्सन को इसके अनुसार बदलेंगे, ऑब्जेक्ट के अनुसार। इसमें ऑब्जेक्ट हमारा कौन सा है, मी है। क्या है, मी। तो मी का हमारा जो, अब यू का, यू जो कौन सा रूप लिखा है, यू हमारा कौन सा रूप है, सब्जेक्टिव रूप लिखा है। देखिए यू क्या है, सब्जेक्टिव रूप है, सब्जेक्ट सीट पर है यू ना। तो हम इसमें मी का सब्जेक्ट रूप क्या होता है, मी का सब्जेक्ट रूप आई होता है, मतलब यहाँ पर हम आई लिख देंगे। देख लीजिए आई लिखा हुआ है, बात समझ में आई ना। बस यही काम करना है, बाकी कैन का कोड ये सारी चीजें भी आगे पता चल जाएंगी। ये हमारा सेकंड पर्सन हुआ। बाकी थर्ड पर्सन आता है, उसमें हमें नो चेंजेस करना है। थर्ड पर्सन इसमें दो रूल है, पहला रूल ये था और दूसरा रूल यहाँ पर है। तो इसको हमारा, इसको ऑलरेडी को याद कर लेना अच्छी तरीके से, तभी आपको बातें समझ में। थर्ड पर्सन जो इतने आते हैं इनका हमारा कोई चेंज नहीं होता, इसको नो चेंज में कर देंगे। किसमें, इसको हम नो चेंज में कर देंगे, ठीक है। तो अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा। अब हम चलते हैं, दिखाते हैं। जैसे देखिए इसको हम थोड़ा सा ऊपर खिसका दें, ये, ये हो जाता है।
देखिए अब इसमें हमारा देखिए यू आ गया, क्या आ गया, यू आ गया। अब यू को हटाना पड़ेगा, यू हमारा किसके अनुसार से हटेगा, ऑब्जेक्ट के अनुसार से हटेगा। ऑब्जेक्ट हमारा इसमें क्या है, आई है, मतलब मी है। यू हमारा ऑब्जेक्टिव रूप है, यू हमारा कौन सा रूप है, सब्जेक्टिव रूप है। तो सब्जेक्टिव रूप हमारा मी का क्या होता है, आई, तो आई लगा दिया गया बस। अब थर्ड रूल क्या कह रहा है, reported speech में आए हुए सभी थर्ड पर्सन को बदला नहीं जाए। जब थर्ड पर्सन आ जाए मतलब आपका ही आ जाए, सी आ जाए, उसके बाद दे आ जाए, इन सबको परिवर्तन नहीं करेंगे, छोड़ दीजिए इन सबको। जैसे देखिए यहाँ पर my friend said, ही को ही रहने दीजिए, देख लीजिए ही रहेगा। अब हमारा ये सर चौथा रूल क्या कहता है, reported speech में ऑब्जेक्ट ना दिया गया हो, आपका ना दिया हो, और reported speech में सब्जेक्ट जो है सेकंड पर्सन हो, तो रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट सेकंड फर्स्ट का हो, तो इस reported speech में सेकंड पर्सन को indirect speech में थर्ड पर्सन के सब्जेक्ट बदल। जैसे देखिए यहाँ पर यू कौन सा पर्सन है, यू हमारा सेकंड पर्सन है, बोला जा रहा है सेकंड पर्सन है, तो हम यू को कैसे चेंज करेंगे, यू को हम चेंज करेंगे, यहाँ पर बोला जा रहा है थर्ड पर्सन में, किसके में बदलेंगे, थर्ड पर्सन में, और वह किसके अनुसार बदला जाएगा, वही ऑब्जेक्ट के अनुसार, मतलब हिम सेकंड पर्सन है तो हिम का ऑब्जेक्ट रूप ही होता है, बस वही है, कोई बहुत ज़्यादा रूल इसमें है वो नहीं। तो समझ लीजिए, अगर दो रूल समझ लिए हैं, फर्स्ट पर्सन वाला सेकंड पर्सन वाला, तो आप कर लीजिए। ये हमारा प्रोनाउन का रूल था। किसका रूल था, प्रोनाउन का रूल था। मतलब समझ गए बात को, बात को समझ गए हो, जरूर समझ गए हो। इसके बाद हमारा जो आएगा वो टेंस के आधार पर आएगा। किसके आधार पर आएगा, वो टेंस के आधार पर आएगा। तो चेंज ऑफ टेंस, टेंस के चेंजेस के लिए हमारा कुछ इसको साड़ी को चेंज करना है, इसको सीख लीजिएगा अभी से। चेंज करने के लिए आपको प्रेजेंट इंडिफिनिट हो तो पास्ट इंडिफिनिट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो पास्ट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट हो तो पास्ट परफेक्ट, और प्रेजेंट परफेक्ट हो तो प्रेजेंट परफेक्ट। तो पास्ट इंडिफिनिट हो तो पास्ट परफेक्ट में, पास्ट कंटिन्यूअस हो तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, और पास्ट परफेक्ट हो तो पास्ट परफेक्ट टेंस में, और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। मतलब नो चेंजेज, इसमें ऐसा लग रहा है कोई चेंजेज नहीं है। तो जो तो हमारा चेंजेस कुछ ही हिसाब से होंगे, उसको आप चेंज करना। इसको पहले हमें यहाँ से पढ़ना पड़ेगा टेंस, तभी समझ में आएगा। तो यहाँ तक आपका रूल हो गया। ये हमारा फर्स्ट पार्ट में था, बात समझ गए होंगे। हम एक बार इसका रिवीजन कर देते हैं आपके लिए, ताकि आपको बातें समझ में आ जाए। देखिए यहाँ पर क्या बोले थे, हम यही बोल रहे थे कि जब कभी भी आपका दो आ रहा है इसमें, जैसे देखिए ही से सेज I am good, ध्यान दीजिए I am good ये बोला जा रहा है। इसमें देखिए हमारा जो ये पहला बोला जा रहा है ये हमारा रिपोर्टिंग स्पीच हो गया, ये हमारा reported speech होगा। इसमें चेंजेस रिपोर्टिंग स्पीच में तब चेंजेज होगा केवल आपका जब से या सेज या सेड या आपका सेड टू ये सभी जो आते हैं इन सब में भी चेंजेस करना होगा। कैसे चेंजेस होगा वो आपको दिखाया, जब टू आए तभी चेंज करना होगा, नहीं तो चेंजेस करने का बाकी आपको, लेकिन इसमें चेंजेस करना पड़ता है। इसमें आपको देखना है ये करता कौन सा पर्सन है, वो जो पर्सन हो उस पर्सन को मैच करवाइए कि उसका रूल क्या कहता है। अगर फर्स्ट पर्सन हो, कौन सा पर्सन, अगर वो फर्स्ट पर्सन हो तो फर्स्ट पर्सन को सब्जेक्ट के अनुसार, अगर वो सेकंड पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो तो सेकंड पर्सन को ऑब्जेक्ट के अनुसार। किसमें ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट देखना है आपको, रिपोर्टिंग स्पीच में सब्जेक्ट, आप जैसे इसमें सब्जेक्ट पहले होता है, उसके बाद आपका वर्ब होता है, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट होता है, तीन चीज़ें होती हैं। जैसे देखिए इसमें आपका आपको यहाँ पर दिखाते हैं, ये आपका देखिए सब्जेक्ट है, ये आपका वर्ब है और ये आपका ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट पहले फर्स्ट पर्सन होती है, इसके अनुसार बदलिए। और इसको कैसे बदलना है, जैसे उसका रूप है उधर, यहाँ पर जैसे उसका रूप था, जो बदल, जिसको बदल रहे हैं उसका कौन सा रूप है, उसी रूप में उस वाले कर्ता को रखना है, उसी रूप में उस वाले को कर्ता को रखना है। अगर बात समझ में नहीं आए तो समझ लीजिएगा, अच्छी तरीके से समझिएगा, दिक्कत हो तो बताइएगा कि आखिर इसमें दिक्कत हो रही है सर, फिर से इसको क्लास समझाइएगा, तो कमेंट नीचे कर देना, ठीक है। हम इसका हम सेकंड पार्ट टेंस के अनुसार लेकर के आएंगे तो वो आपको चैनल पर मिल जाएगी, और इसका पीडीएफ भी आप हम आपको दे देंगे। जैसे क्लास कंप्लीट होती है आपको पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, पहले भी मिल जाएगा। आपको कमेंट करना है टेलीग्राम चैनल जगह ज्वाइन कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, मास्टर जी मोबाइल टेक चैनल का नाम है सेकंड चैनल, जिसमें मोबाइल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी वीडियो डालते रहते हैं, आप इसको भी सपोर्ट करिए। ओके, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप इजाज़त दीजिए और बने रहिए हमारे इस TECHNO plus एट चैनल पर। फिर मिलेंगे, ठीक है। तो ज़रूर आप पढ़ते रहिए, परीक्षा में।